The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा और आप देख रहे हैं The Live Tv. जंग फिर से शुरू होने को थी इजराइल और फिलिस्तीन के बीच, लेकिन तभी सीज फायर की अवधि बढ़ा दी गई। इसके बावजूद भी इजरायली फोर्स और इजरायली सेटलर्स अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रहे हैं, जबकि इजरायली सेटलर्स को अमेरिका ने भी चेतावनी दी थी कि अगर आपने फिलिस्तीन में, खास करके Jerusalem, वेस्ट बैंक, जेनिन, ये जो इलाके हैं, वहां पर अपनी हरकतें बंद नहीं की तो आप सबके ऊपर अमेरिका कार्रवाई करेगा। बावजूद इसके इजरायली सेटलर्स अपनी हरकतों से बाज नहीं आए हैं। जंग शुरू होने वाली थी, लेकिन इजराइल के तरफ से यह कहा गया कि हम सीज फायर की अवधि थोड़ी और बढ़ा रहे हैं ताकि कैदियों को रिहा किया जा सके। लेकिन दूसरी तरफ इजराइल गद्दारी भी करता है, उसके सेटलर्स हों या फोर्स हों, वो फायरिंग रोक नहीं रहे हैं, जहां तहां फिलिस्तीनियों को मारने की कोशिश में लगे रहते हैं। ऐसे में करारा जवाब दिया है हमास ने। हमास ने इजरायली सेटलर्स को गोली मारी है, नौ लोगों को गोली मारी गई है और इसमें से दो की मौत हो गई है। जरा अपने स्क्रीन पर यह विजुअल देखिए, इसमें देखेंगे कि कैसे दो वहां पर ढेर पड़े हुए हैं और कई जो हमास के लड़ाके हैं वो बंदूक लेकर खड़े हैं सड़कों पर और नौ लोगों को गोली लगी है। इस विजुअल में सायरन की आवाज भी आप सुन सकते हैं और वहां जो गहमा गहमी है वो भी देखी जा सकती है। ये साफ तौर पर बयां करता है इजरायली सेटलर्स बेसिकली वो पैरामिलिट्री फोर्स होते हैं इजराइल के, जो कि गोलीबारी करते रहते हैं, वो भी अवैध तरीके से। इसी को लेकर हमास के लड़ाकों ने इनकी खबर अच्छे से ले ली है। इस वीडियो को शेयर करते हुए मिश्रा अमरेश ने ट्वीट भी किया है, लेकिन उससे पहले इस वीडियो के साथ मिश्रा अमरेश ने एक और स्क्रीनशॉट शेयर किया है, जरा वो भी देखिए। इसमें लिखा हुआ है, breaking the number of dead settlers in Al Quds as a result of the heroic resistance shooting operation has risen to two with seven injured, including three in critical condition. यहाँ पर बताया यह जा रहा है कि ये जो है अल-कुद्स में यहाँ पर दो लोग मारे गए हैं और जिन लोगों को गोली लगी है टोटल आंकड़े देखें तो नौ हैं, जिसमें से सात घायल हैं और तीन गंभीर रूप से घायल हुए हैं। ये हमास के लड़ाकों ने इजरायली सेटलर्स को मुंहतोड़ जवाब दिया है और ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि जो पूरी वजह आप समझेंगे तो इजराइल की हरकत भी समझ जाएंगे। यहां लिखा गया है कि आज Jerusalem में हमास ने नौ इजरायली सेटलर्स को गोली मार दी, दो की मौत की पुष्टि, सात घायल, तीन गंभीर। सभी नौ लोग हथियारों से लैस थे।
ये इजरायली सेटलर्स हथियारों से क्यों लैस थे? जो IDF है वो तो खुद नरसंहार करने में लगा हुआ है, यानी इजरायली डिफेंस फोर्स। अब ये इजरायली सेटलर्स भी इजरायली फोर्स की तरह काम करेंगे, ये भी हथियार लेकर घूमेंगे और फिलिस्तीनियों को गोली मारते चलेंगे। उनकी इसी हरकत का मुंहतोड़ जवाब दिया गया है। इसमें लिखा हुआ है कि ये जो इजरायली सेटलर्स हैं, ये सेटलर्स civilians नहीं है, आम नागरिक नहीं है इजराइल के। बताया जा रहा है कि वे IDF की पैरामिलिट्री हैं, उन्हें किसी भी फिलिस्तीनियन को गोली मारने का अधिकार है, उन्हें इजराइल की अदालतों में पूर्ण छूट प्राप्त है। वो फिलिस्तीनी प्रतिरोध के लिए वैध सैन्य लक्ष्य हैं। अब जरा सोचिए, हम तो ये समझ रहे थे कि इन्हें यह अधिकार कैसे मिलता है, इन्हें तो अदालतों से ही छूट प्राप्त है, पूर्ण छूट प्राप्त है, जाओ गोली दागो। यानी कि ये पैरामिलिट्री वाले कुछ भी करेंगे क्या? तो फिर इन्हें जवाब देने के लिए फिर फिलिस्तीन के फोर्स हो या हमास के लड़ाके हो, सामने तो आएंगे। और इस वजह से यह बवाल वहां बढ़ता जा रहा है और इसके जो इजरायली सेटलर्स हैं उसे ढेर भी किया जा रहा है। यह सब हमास के लड़ाकों का कमाल है। क्योंकि इस संबंध में अब खबरें यह आने लगी हैं कि सीज फायर की अवधि बढ़ाई गई है, बावजूद इसके अगर यह जंग आगे बढ़ रही है फिर भी इजरायली सेटलर्स ऐसी हरकतों को अंजाम दे रहे हैं, तो निश्चित तौर पर हमास का हमला उससे भी बड़ा होगा। हमास के साथ कई ऐसे संगठन हैं जो उनके साथ खड़े हुए हैं और वो भी इजराइल को मुंहतोड़ जवाब दे रहे हैं। अब देखिए, क्योंकि इससे पहले जो खबर आई जी सलाम पर खबर है कि आठ फिलिस्तीनियों को इसी इजरायली सेना ने वेस्ट बैंक में गोली मार दी, तो कैसे नहीं इन सब पे कार्रवाई होनी चाहिए। सीज फायर के नियमों का उल्लंघन करने में तो ये इजरायली माहिर हैं, आरोप फिलिस्तीनियों पर हमास पर लगा, लगा देंगे। यहां लिखा हुआ है इजराइल किल्ड फिलिस्तीनियन, इजरायली सेना ने वेस्ट बैंक में आठ फिलिस्तीनियों को मारी गोली, मौके पर मौत। अब बताइए, आठों के आठों को इन लोगों ने ढेर कर दिया है, लेकिन जब हमास के लड़ाकों ने गोली मारी है तो दो की मौत हुई है, बाकी जो हैं वो घायल हैं, कुछ गंभीर रूप से इंजर्ड हो गए हैं। अब इससे समझिए कि हमास तो फिर भी चाहता है कि चलिए हम उन्हें इंजर्ड करके उन्हें सबक सिखा दें, और ऐसे में जो इजरायली सेना है वो सीधे तौर पर बेकसूर हो, बच्चे हो, जो भी निर्दोष लोग हैं उन पर गोली मार देते हैं, उन्हें ही मार देंगे। ये फिलिस्तीनी नागरिकों को गोली मार करके उन्हें क्या मिला? क्या ऐसे जंग लड़ी जाती है क्या? यहां लिखा भी गया है कि इजराइल और फिलिस्तीन के बीच अभी सीज फायर है, लेकिन उधर वेस्ट बैंक में इजरायली सेना ने आठ फिलिस्तीनी नागरिकों को मौत के घाट उतार दिया है। मरने वालों में एक बच्चा भी शामिल है। फिलिस्तीन की हेल्थ मिनिस्ट्री ने जानकारी दी है कि 7 अक्टूबर से अभी तक इजरायली सेना वेस्ट बैंक में दो लोगों को मार चुकी है। ये आंकड़ा समझिए। सीज फायर के बीच भी इजरायली सेना अपनी हरकतों से बाज नहीं आ रही है। इस वजह से इसमें और भी आगे रिपोर्ट दिया गया कि मंत्रालय ने रविवार को कहा कि इजरायली सेना ने जेनिन शहर में शनिवार रात, देर रात और रविवार तड़के पाँच फिलिस्तीनियों की गोली मारकर हत्या कर दी। इसके अलावा वेस्ट बैंक में भी तीन लोगों की हत्या कर दी गई। जेनिन में हुए इजरायली हमले में छह फिलिस्तीनी भी घायल हुए। फिलिस्तीनी समाचार एजेंसी वफा ने कहा कि इजरायली बलों ने कई दिशाओं से जेनिन पर हमला किया, गोलियाँ चलाई और सरकारी अस्पतालों और रेड क्रिसेंट सोसाइटी के मुख्यालय को घेर लिया। तो इस तरीके से अब इस, ये लोग हमला कर रहे हैं। इजरायली सेना सीज फायर को नहीं मानती है, यह तो साफ हो चला है। यहाँ तक कि फिलिस्तीनियों पर अमेरिका में भी हमला शुरू हो गया है। आखिर क्यों? जिस फिलिस्तीन के लिए दुनिया के कई देश एक साथ आकर यूएन में वोट कर रहे हैं कि इजराइल गलत कर रहा है, इजराइल युद्ध नियमों के खिलाफ है, इजराइल ने फिलिस्तीनियों पर, गाजा पर, वहां के नागरिकों पर कत्लेआम मचा दिया है, तो ऐसे में इस जंग को रोकने की जरूरत है। तो फिर सीज फायर क्या दिखाने के लिए, सिर्फ कैदियों को रिहा करने के लिए सीज फायर है? पचास सौ लोगों को आदान प्रदान कर देने भर से गाजा में शांति हो जाएगी या फिलिस्तीन को इजराइल उसका हक दे देगा, ऐसा तो नहीं मालूम पड़ रहा है। ऐसा इसलिए है क्योंकि असल में तो ये लोग civilians को मारने का सिलसिला रोक ही नहीं रहे हैं। यहां पर देखिए, जो हमने बात कही आपको कि अमेरिका में भी फिलिस्तीनियों पर हमला हुआ है, इसको लेकर जी सलाम ने लिखा है कि रविवार को अमेरिका में तीन फिलिस्तीनी स्टूडेंट्स पर हमला किया गया। इस हमले की क्या वजह रही, यह बात सामने नहीं आ पाई। इस हमले को अरब संगठनों ने हेट क्राइम बताया। जिस वक्त तीनों लोगों पर फायर किया उस वक्त उन्होंने फिलिस्तीनी कफाया पहना हुआ था। 20 साल के आरोपी की पुलिस तलाश कर रही है। घायलों में एक की हालत काफी गंभीर बताई जा रही है। ये जो हेट क्राइम हो या फिर चिढ़ में इजराइल से हमला फिलिस्तीन पर हो, ये सब कुछ साफ तौर पर बयां कर रहा है कि कहीं ना कहीं इजरायली अभी भी अपने मंसूबे को अंजाम देने की फिराक में है। फिलिस्तीनी उनकी बातों में आकर सीज फायर को अगर फॉलो भी करते हैं तब भी इजरायली सेना हमला करके इन्हें मजबूर कर रही है या फिर हमास के लड़ाकों को मजबूर किया जा रहा है कि आप भी अटैक करें। और जब अटैक किया तो नौ इजरायली सेटलर्स को ढेर किया, जिसमें से दो तो मारे गए और सात आठ अभी क्रिटिकल सिचुएशन में इलाजरत हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
The Live TV, सच सबसे आगे।